चालू करिए चालू करिए।
सर्वेभ्यो नमो नमः। मैं अमिका प्रकाश पुनः आपके समक्ष राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं परिषद छत्तीसगढ़ एस के द्वारा संचालित ऑनलाइन कक्षा में आप सभी बच्चों का और हमारे शिक्षकों का मैं यहाँ स्वागत करती हूँ। आज आज इस कोरोना काल में हम सभी घर बैठे एस के द्वारा संचालित इस कार्यक्रम का लाभ ले रहे हैं और इसी लाभ के तहत हमारी कक्षा छठवीं, सातवीं, आठवीं की पढ़ाई निरंतर रूप से यहाँ ऑनलाइन चलाई जा रही है। आज हम कक्षा सातवीं के सप्तदश पाठ को पढ़ेंगे, जिसमें आपको बताने की आवश्यकता नहीं है, आपको यहाँ चित्र दिखाई दे रहा है कि आज का हमारा टॉपिक क्या है। हमारी भारत भूमि ऐसे महान पुरुषों की जन्मस्थली और कर्मस्थली रही है, जिन्होंने अपनी कार्यशैली से न केवल भारतवर्ष में, अपितु अपने व्यक्तित्व एवं कार्यों का प्रकाश विश्व भर में फैलाया है। ऐसे महामानव राष्ट्रवादी नायक थे हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी। तो आज का हमारा विषय है महात्मा गांधी। आप लोग देख लिए हैं, महात्मा गांधी जी को पहचानते भी हैं और यहाँ आप लोग स्लाइड में दिखाया जा रहा है, आप इनको देख लीजिए। जो बच्चे जानते हैं इन्हें राष्ट्रपिता के नाम से भी जाना जाता है। महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर सन अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था और आगे इनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। महात्मा गांधी एकः महापुरुषः आसीत्। सः भारताय अजीवत्, भारताय एव च प्राणान् अत्यजत्। अस्य पूर्णं नाम मोहनदास करमचंद गांधी अस्ति। महात्मा गांधी एकः महापुरुषः आसीत्। एकः का मतलब होता है एक, महापुरुष महापुरुष और आसीत का मतलब होता है थे। महात्मा गांधी एक महापुरुष थे। महापुरुष क्यों कहा गया उनको? क्योंकि उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम के लिए हमारा देश अंग्रेजों का गुलाम था, उनकी गुलामी से हमें आज स्वतंत्र कराने के लिए उनका जो सहयोग रहा, उनका जो योगदान रहा, वह बहुत ही सराहनीय, अतुलनीय है। इसलिए उन्हें क्या कहा जाता है? महापुरुष कहा जाता है। तो महात्मा गांधी क्या थे? एक महापुरुष थे। स स का मतलब होता है वह, भारताय भारत के लिए, अजीवत, अजीवत मतलब जिए। एक महापुरुष थे और वह भारत के लिए जिए। भारत के लिए जिए का कहना, कहने का तात्पर्य यह है कि अपने भारतीयों के लिए, अपने भारत देश के लिए उनका जीवन न्योछावर था और पूरी तरह से वह अपना सहयोग अपने देश के लिए उन्होंने प्रदान किया। भारताय एव च प्राणान अत्यजत, और उन्होंने सिर्फ सहयोग ही नहीं बल्कि भारतीयों के लिए, एव का मतलब ही, च का मतलब और, प्राणान का मतलब प्राण, अत्यजत, अत्यजत का मतलब त्याग दिए। वह भारतीयों के लिए जिए और भारतीयों के लिए ही उन्होंने अपना प्राण त्याग दिया। अस्य पूर्ण नाम, इनका पूरा नाम क्या था? मोहनदास करमचंद गांधी अस्ति। इनका पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी है। चलिए देखते हैं इसमें आए हुए कठिन शब्द और व्याकरणिक तत्वों को। इसका शब्दार्थ एकः का मतलब एक, आसीत का मतलब था, सह मतलब वह, भारतीय मतलब भारत के लिए, अजीवत मतलब जिए, अत्यजत त्याग दिए और यत का मतलब होता है चुकी। एव अव्यय है हमारा, एव च सर्वदा अस्य और तस्य। एव का मतलब है ही, च का मतलब है और, सर्वदा का मतलब होता है सदा या हमेशा, अस्य का मतलब होता है इनका और तस्य का मतलब उनका। ये सभी अव्यय हैं और शब्दार्थ इसमें दिया गया है इस पैराग्राफ में जो आए हुए कठिन शब्द हैं। अब इसमें देखते हैं व्याकरणिक तत्व क्या है। भारताय शब्द का प्रयोग किया गया है भारत के लिए। जिस प्रकार से बालक का बालक शब्द रूप चलेगा बालक के लिए, उसी तरह से भारत का भी चलेगा शब्द रूप भारताय। चतुर्थी विभक्ति एक वचन में होगा ये। उसके बाद है हमारा अजीवत और अत्यजत, दो शब्द आए हैं। अजीवत का मतलब है जिए और अत्यजत का मतलब है उन्होंने अपने प्राण को त्याग दिया। त्याग दिया और जिए, ये सभी भूतकाल की बात कही जा रही है, इसलिए यह लंग लकार भूतकाल में है। प्रथम पुरुष एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। अजीवत अजीवताम अजीवन, अत्यजत अत्यजताम अत्यजन। तो अजीवत शब्द है हमारा लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन। उसी तरह से अत्यजत है प्रथम पुरुष एक वचन में अत्यजत। उन्होंने प्राण त्याग दिए और उन्होंने अपने भारत के लिए उन्होंने अपने जीवन को जिया। नेक्स्ट देखते हैं, सेकेंड पैराग्राफ देखते हैं। अस्य जन्म अठारह सौ उनहत्तर, ये हिंदी में लिखा हुआ है अठारह सौ उनहत्तर। यदि आप इसको नहीं पढ़ पा रहे हैं तो वन एट सिक्स नाइन, अठारह सौ उनहत्तर तमे ख्रिस्ताब्दे अक्टूबर मासस्य द्वितीयायां तिथौ पोरबंदर नाम्नि स्थाने अभवत्। अस्य तस्य पितुः नाम करमचंद गांधी, मातुश्च पुतलीबाई आसीत्। तस्य पत्नी कस्तूरबा धार्मिका पतिव्रता नारी आसीत्। हम लोग गांधी जी के बारे में पढ़ रहे हैं। अब उनके बारे में यह बताया जा रहा है कि गांधी जी का जन्म कब हुआ था, कहाँ हुआ था, उनके पिताजी का नाम क्या था, उनकी माता कौन थी और उनकी पत्नी का क्या नाम था। चलिए देखते हैं। अस्य जन्म अठारह सौ उनहत्तर तमे ख्रिस्ताब्दे अक्टूबर मासस्य द्वितीयायां तिथौ पोरबंदर नाम्नि स्थाने अभवत्। इनका जन्म अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में अक्टूबर महीने के दूसरी तारीख को पोरबंदर नामक स्थान में हुआ था। अर्थात महात्मा गांधी का जन्मदिन 2 अक्टूबर सन अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में है। तस्य पितु नाम करमचंद गांधी, उनके पिताजी का नाम करमचंद गांधी था और उनकी माता मातुश्च पुतलीबाई आसीत और उनकी माता का नाम पुतलीबाई था। तस्य पत्नी कस्तूरबा, और उनकी पत्नी कस्तूरबा थी, कस्तूरबा बाई थी और वह बहुत ही धार्मिका, मतलब धार्मिक थी, धार्मिक प्रवृत्ति की महिला थी और पतिव्रता नारी, बहुत ही वह पतिव्रता नारी थी। पतिव्रता पति की सेवा करने वाली, उनका अनुकरण करने वाली। अब इसमें देखते हैं, इसमें दिखाया गया है, इसमें स्लाइड में दिख रहा है आपको महात्मा गांधी और कस्तूरबा। महात्मा गांधी की पत्नी कौन थी? कस्तूरबा। कस्तूरबा बहुत ही क्या थी? धार्मिक प्रवृत्ति और बहुत ही पतिव्रता नारी थी। और यहाँ पर महात्मा गांधी के पिताजी करमचंद गांधी, वह क्या थे? एक दीवान थे। कहाँ के? वह काठियावाड़ के छोटे से रियासत के दीवान थे और उनकी माता पुतलीबाई बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति की महिला थी। आपको दिख रहा है उनके हाथ में माला का जाप कर रही है वो, और उनकी धार्मिकता और उनके द्वारा अच्छे मार्ग पर चलने के कारण ही उनके पुत्र महात्मा गांधी के अंदर भी उनकी माता के ही बहुत अधिक गुण आए थे। तो महात्मा गांधी की माँ पुतलीबाई बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति की और बहुत ही अच्छी प्रवृत्ति की महिला थी और उनका सारा गुण उनके पुत्र में दिखाई दिया, जो आज हमारे राष्ट्रपिता के नाम से जाने जाते हैं।
इसमें आए हुए शब्दार्थ है, क्रिस्तावदे का मतलब होता है ईस्वी सन में, नामनी का मतलब है नामक, अभवत हुआ, पितु नाम पिताजी का नाम, धार्मिकी धार्मिक प्रवृत्ति की, पतिव्रता नारी पतिव्रता नारी पति की सेवा करने वाली नारी। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें आए हुए व्याकरणिक तत्व कौन कौन से हैं। मातुश्च, मातुश्च मातुः धन च विसर्ग संधि है। अभवत, अभवत का मूल शब्द भू है और यह भव से चलता है। भवती भवता भवंती लट लकार में और लंग लकार में अभवत अभवताम अभवन। तो अभवत शब्द हमारा हुआ लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन में। पितु शब्द कैसे बना है? पितु शब्द का मूल शब्द है पिता और विभक्ति है इसकी पितु पंचमी में भी आता है और षष्ठी में भी आता है। एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, पंचमी एक वचन में भी पितु है और षष्ठी एक वचन में भी पितु है। लेकिन यदि हम विभक्ति की बात करें तो कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से षष्ठी संबंध काके की, तो यहाँ पर जो बात की जा रही है तो संबंध की बात है तो यहाँ षष्ठी एक वचन का प्रयोग किया गया है। पंचमी को इसलिए डाला गया है ताकि आपको पता हो कि पितु पंचमी में भी है और षष्ठी में भी है। पितु पितृभ्याम पितृभ्य और षष्ठी विभक्ति में भी आएगा पितु पित्रोह पितृणाम। नेक्स्ट देखते हैं, बाल्यकालादेव गांधी एक सरल बालकः आसीत्। बाल्यकालादेव का मतलब है कि बचपन से ही गांधी जी एक एक सरलः सरल, बालक मतलब बालक, आसीत का मतलब थे। बाल्यकालादेव बचपन से ही, बाल्यकालात धन एव बचपन से ही गांधी जी एक सरल बालक थे। सह सदा सत्यम वदति स्म, वह हमेशा सत्य बोलते थे। सह का मतलब वह, आचार्याणाम प्रिय आसीत्, वह अपने आचार्यों के, शिक्षकों के प्रिय थे। आचार्याणाम का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। बाल का नाम बहुवचन में जैसे आता है उसी तरह से आचार्याणाम भी यहाँ पर बहुवचन का प्रयोग किया गया है। अपने एक शिक्षक के नहीं बल्कि सभी शिक्षकों के वह एक प्रिय छात्र थे। उच्च शिक्षाय स आंग्ल देशम अगच्छत्, और उच्च शिक्षा के लिए वह कहाँ गए? आंग्ल देश मतलब इंग्लैंड गए। विदेशम गमन समये मातु आज्ञयाः स संकल्पितवान् यत् अहं मद्यं न सेविष्ये, मांसस्पर्शम् अपि न करिष्यामि, एवं सदा ब्रह्मचर्यम् आचरिष्यामि।
वो क्या किए? शिक्षित व्यक्ति भी थे उस समय, जब शिक्षा लोगों के द्वार तक पहुँची नहीं थी, उस समय गांधी जी की शिक्षा दीक्षा बहुत ही अच्छी थी और वह एक बैरिस्टर थे और अठारह ईस्वी में उन्होंने मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण की और उसके बाद अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में बैरिस्टर होकर वह भारत लौटे। मतलब उच्च शिक्षा के लिए वो कहाँ गए? इंग्लैंड गए और विदेश जाते समय उन्होंने अपनी माता से आज्ञा लेते समय यह संकल्प किया था, विदेश गमन समय मातु आज्ञया संकल्पितवान। वह उन्होंने संकल्प किया, यत कि अहम मतलब मैं, मद्यम मद्यम का मतलब क्या है? शराब न सेविष्ये, मैं शराब का सेवन नहीं करूँगा। मांस स्पर्शमपि न करिष्यामि, और शराब के साथ मैं क्या छोड़ूँगा? मांस का स्पर्श भी, मांस स्पर्शम अपि, मांस का स्पर्श भी न करिष्यामि, नहीं करूँगा। एवं सदा ब्रह्मचर्यम आचरिष्यामि, और सदा हमेशा ब्रह्मचर्यम ब्रह्मचर्य आचरिष्यामि, ब्रह्मचर्य धर्म का पालन करूँगा। क्या करूँगा? विदेश जाते समय अपनी माता से, माता उनकी जा रहा है बच्चा बाहर, तो माता उनकी क्या थी, बहुत ही परेशान थी कि बाहर जा रहा है, विदेश जा रहा है। उन्होंने अपनी माता से यह प्रॉमिस किया था कि मैं कभी भी शराब का सेवन नहीं करूँगा और मांस को स्पर्श भी नहीं करूँगा और हमेशा ही ब्रह्मचर्य जीवन का पालन करूँगा। इसमें आए हुए व्याकरणिक तत्व को देखते हैं। बाल्य कालादेव, बाल्य कालात धन एव, बचपन से ही, यह क्या है? संधि विच्छेद है, व्यंजन संधि है या देशम अगच्छत, देशम धन अगच्छत, देशम अगच्छत लिखा हुआ है, इसमें म पूरा आएगा देशम अगच्छत में, और इसका संधि विच्छेद है देशम धन अगच्छत। करिष्यामि, करिष्यामि कैसे बना है शब्द? क्री धातु से इसका लट लकार में चलता है करोति कुरुत कुर्वन्ति, और लट लकार में चलता है करिष्यत करिष्यति करिष्यत। और यह करिष्यामि शब्द जो है यह उत्तम पुरुष एक वचन में है, करिष्यामि करिष्यावह करिष्यामः, तीत अंति सी थ थ आमी आवह आम, तो यहाँ आमी का प्रयोग किया गया है, इसलिए यह उत्तम पुरुष एक वचन में है। बालक का भी शब्द रूप का प्रयोग आया है कि वह बचपन से ही बहुत ही सरल स्वभाव के थे, क्योंकि एक बालक की बात की जा रही है इसलिए बालका का प्रयोग किया गया है। बालकः बालकौ बालकाः, एक वचन का प्रयोग किया गया है तो एक वचन में है प्रथमा बालकः।
और द्विवचन में आता, दो बालक की बात होती तो क्या होता? बालकौ, और बहुवचन में बालका। तो यहाँ पर बालक शब्द का प्रयोग जब वो बच्चे थे, बचपन की अवस्था के विषय में बताया गया है कि वह बचपन से ही बहुत ही सरल स्वभाव के थे। तो बालक शब्द कैसे आया है? बालक के शब्द रूप में प्रथमा विभक्ति एक वचन में बालका शब्द आया है। अब वदति शब्द कैसे बना है? वद धातु से बना है। लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में है। वदति वदत वदंती, वदसी वदथ वदत, वदामि वदावह वदामः। इसी प्रकार से उच्च शिक्षाएँ, उच्च शिक्षाएँ का अर्थ होता है उच्च शिक्षा के लिए। मातु शब्द कैसे बना है? पितु के लिए बताई थी जैसे, उसी तरह से माता का भी शब्द रूप चलता है। मूल शब्द माता है और यह षष्ठी विभक्ति एक वचन में मातु, द्विवचन मात्रो और बहुवचन में है मातृणाम। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में है स्वदेशमागत्य सह देशस्य सेवायां संलग्नः अभवत्। अस्य ईश्वरे दृढ़ विश्वासः आसीत्। सः आंग्लदेश आंग्ल शासकानां विरोधे सत्याग्रह आंदोलनं प्रावर्तयत्। तस्य श्रद्धा अहिंसायाम् आसीत्। तस्य सर्वः समयः, सर्वा शक्तिः, सर्वं धनं च देशाय एवासीत्। चलिए इसका अर्थ देखते हैं। स्वदेशमागत्य, वह उस समय इसके पहले वाले स्लाइड में विदेश जा रहे थे। वह क्या किए फिर? स्वदेशमागत्य, विदेश से पढ़ाई करके वह वापस अपने देश आ गए। अपने देश आकर स्वदेशस्य, वह देश की सेवायाम, सेवा में संलग्न संलग्न अभवत हुए। वह विदेश से आकर अपने देश आकर वह देश की सेवा में संलग्न हुए। अस्य ईश्वरे दृढ़ विश्वास आसीत्। इनका, अस्य मतलब इनका, ईश्वरे ईश्वर में, दृढ़ मतलब दृढ़, बहुत अधिक विश्वास विश्वास आसीत का मतलब था। इनका विश्वास ईश्वर में भी बहुत ही दृढ़ था, मतलब ईश्वर के प्रति इनका विश्वास बहुत ही दृढ़ था। दृढ़ था मतलब बहुत ही मजबूत था और ईश्वर में बहुत ही यह विश्वास करते थे। स आंग्ल शासकानां विरोधे सत्याग्रह आंदोलनम प्रावर्तयत। स का मतलब है वह, आंग्ल शासका नाम, आंग्ल शासका नाम अंग्रेजों के शासकों के विरोध में, अंग्रेज हमारे देश पर जब शासन कर रहे थे उस समय उनके विरोध में उन्होंने सत्याग्रह आंदोलन प्रावर्तयत, प्रावर्तयत का मतलब क्या हुआ, उन्होंने चलाया, सत्याग्रह आंदोलन चलाया। और तस्य श्रद्धा, उनकी श्रद्धा अहिंसायाम आसीत, और उनकी श्रद्धा किसमें थी, अहिंसा में थी। ऐसा नहीं कि उन्होंने सत्याग्रह आंदोलन चलाया और मारपीट, लड़ाई झगड़ा, बंदूक तलवार से उन्होंने अपने देश की आज़ादी हासिल की, बल्कि उनकी श्रद्धा किसमें थी, अहिंसा में थी। और उनका अहिंसा या परमो धर्मः उनके द्वारा कही गई बात थी और उनका वह अनुकरण करते थे और उनका जीवन।